डियर फ्रेंड्स स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल डियर अश्टडी पॉइंट पे जैसा कि मैंने आप सबसे प्रॉमिस किया था कि मैं रेलवे और एससी के आने वाले अपकमी एक्जाम्स के लिए जिन्होंने मेरा पहला पार्ट नहीं देखा है वह जाकर पहले पार्ट देख ले और आज यह हमारा दूसरा पार्ट है जिसमें हम टोटल 50 questions with full discussion discuss करने वाले हैं तो आप लोगों का ज़्यादा टाइम ना लिते हुए हम लोग अपने पहले question के और बढ़ते हैं और आप लोग हमारे इसी तरह से और भी अच्छे अच्छे questions और सेशन को देखने के लिए हमारे चैनल डियर अच्छे पॉइंट को सब्सक्रा करना जाता है तो हमारे जो question है dark muscular diaphragm that controls the size of the pupil is known as तो पुपिल के size को जो control करने के काम करता है वो iris करता है ठीक है जब iris की बात आती है तो iris दोता है वो cornea के पीछे का भाग होता है ठीक है आप लोगो याद रखना है कि iris cornea के पीछे का भाग होता है यहाँ पर से एक important question ब वो हमारे आखों के focal length को ठीक है focus दूरी को control करने का काम करता है क्या करता है वो focus दूरी को control करने का काम करता है ठीक है चलिए अगले question कर बढ़ते हैं रेशम समागरी के उतपाधन के लिए रेशम कीडो की culture परकिरिया को आमतोर पड़ क्या गते हैं तो उसे सेरी culture के नाम से जाना जाता है ठीक है हमारा अगला question है प्रधान मंतरी स्रम योगी मान धन ठीक है क्या है प्रधान मंतरी स्रम योगी मान धन योजना के तहट और होना चाहिए और ये योजना कब लाग हुआ था 15 फरवरी 2019 को ठीक है और इसका जो एस ग्रूप है वो 18 वर्स से 40 वर्स के युवाओं और मजदुरू के लिए ये किया गया है ठीक है हमारा अगला question है जैन दर्सन के सिच्छा देने के लिए किसने पूरे दच्छी निश्य की यात्रा की थी तो पूरे दच्छी निश्य की यात्रा करने वाले महावीर थे महावीर जो है वो जैन धर्म के 24 डाट मिस 24 में तिर्टर थे और वे अंतिम तिर्टर भी थे ठीक है हमारा अगला question है x-ray का उप्योग किस लिए किया जाता है तो x-ray का उप्योग किस लिए क जाता है x-ray के बारे में मैं आपको एक बात और बताता चलू कि x-ray जो होता है वो इलेक्ट्रिक फिल्ट से डिफ्लाक्ट नहीं होता है ठीक है अगला question दिल्ली के असो का समय ने बैज्यानिकों को चर्कित कर दिया है क्योंकि मौसम की सभी आनिमतात के कारण इसमें जंग नहीं लगती है यह किस से बना है तो यह लोहा से बना है ठीक है और यह 4th century में बना था ठीक है कब बना था 4th century में next question सुभाश चंद्र बोश ने स्वतंत्रता से पहले निम्नलिखित में से किस कारी योजना की अध्यस्ता की थी तो उन्होंने हरी पूरा अधिवेशन की अध्यस्ता की थी हरी पूरा अधिवेशन जो हुआ था वो 1938 में हुआ था next question BCG vaccine का अपयोग निम्नलिखित में से किस रोग के खिलाब परतिरक्षा विक्सित करने के लिए किया आता है तो ये यच्छमा के लिए ठीक है जिनको यच्छमा नहीं समय रहा हूँ टूबर क्लोसिस जान ले टूबर क्लोसिस को सौट में हम लोग टीवी के नाम से भी जानत निक्स्ट कोश्चन हिरिटेज विद्धूत परोजना सोना पानी मीनी हाईडल विद्धूत परोजना कहां इस्तित है तो ये जो है वो मेघाले में इस्तित है जब बात मेघाले की आती है तो मेघाले से जो एक बहुत ही इंपॉर्ण कोश्चन है और वो ये है कि मेघाले क मासिन राम में, ठीक है? मासिन राम डिस्ट्रीक जो है, वहाँ इंडिया में सबसे ज़्यादा वर्षा होती है, ठीक है, next question, भोपाल गैस त्रास्दी में लीख हुई मेथिल आईसोसाइनाइट का फॉर्मूला क्या है मेथिल आईसोसाइनाइट का फॉर्मूला जो है वो CH3NCO है अब आप लोगों के विए मैं बता दो कि भपाल गैस राज़्दी जो है वो 3 दिसंबर 1984 जिसमें लगभग 3500 लोगों की ततकाल मिर्त्य हो गए थी ठीक है कौनकन तट का एक तटी ये छित्र जो निमलिखित में से किसके बीच पायाता है तो कौनकन करता जो तटी ये छित्र है वो दमन और गोवा की बीचे पायाता है कौनकन तट की कुल लंबाई 720 किलो मीटर है ठीक है इसके साथ मैं बता दू कि भारत का जो पश्मी भाग है पश्मी भाग के जो तट है उसको तीन भागों में विभाजित किया गया है पहला है आपका कौनकन करत ठीक है दूसरा है करनातर तट ठीक है और तीसरा है माला बार तट ठीक है, आपको ध्यान में रखना है, हमारा next question है, निमलखित में से कौन सा दिन विश्व यक्रीत दिवस के रूप में मना आता है, तो 19 अपरेल को विश्व यक्रीत दिवस के रूप में मना आता है, और इसके theme जो था, वो है, riding new waves in liver diagnosis, ठीक है, theme को भी आप लोगो ध्यान रखना है, कि sometime exam में किसी water decay ने theme को लेकर अक्सर question पूछ लिया आता है, हमारा next question है, hydroponics किस से संबंदित है, hydroponics जो है, वो बिना मिट्टी के पौधे उगानों से संबंदित है, इसमें क्या होता है, बिना मिट्टी के पौधों को उगाया आता है, next question, सबसे परचूर मातरा में दहनसील प्राकरतिक गयस कौन सी है, तो सबसे दहनसील प्राकरतिक गयस जो है, हमारा methane है, next question, which national highway connects Delhi and Kolkata via Matra and Varanasi, तो हमारा answer हो जाएगा NH2, ठीक है, हमारा answer, हमारा जो असा ही option है, वो NH2 है, NH2 जो national highway है, वो Delhi and Kolkata को connect करती है, और Matra and Varanasi के थुरूर, ठीक है, अब जब बात national highway की आ रही है, तो आपको बताता चलू, कि जो सबसे longest national highway है, वो NH44 है, ठीक है, कुछ लोगों को लगता होगा NH7, लेकिन NH7 जो है, वो NH44 का ही पुराना नाम NH7 है, ठीक है, और सबसे जो shortest national highway है, वो national highway 47A है, ठीक है, चले, next question, चिकित्सा हिर्दय, जिसमें हिर्दय नियमित रुप से नहीं धढ़कता, उसे erythemia कहते हैं, ठीक है, क्या कहते हैं, erythemia, erythemia के दो परकार होते हैं, पहला होता है Bradcardia, क्या होता है, Bradcardia, Bradcardia में क्या होता है, जो दिल की धड़कन होती है, वो धीमी हो आती है, और दूसरा होता है, टैसी काडिया, क्या होता है, टैसी काडिया, तैसी काडिया में क्या होता है, दिल की धड़कन होती है, वो तेज हो आती है, चले, next question, ग्रेट बात नामक एक सुनिंग कुल कहां मिला था तो ग्रेट बात जो है वो मोहन जोदुरु मिला गया था मोहन जोदुरु अभी पाकिस्तान का हिस्सा है ठीक है पाकिस्तान का सिंद का हिस्सा है यह भी ठीक है और जब बात मोहन जोदुरु का थे मोहन जोदुरु का के यह फुस्तक 1988 बे पफ्लिश हुआ था ठीक है और लाला लाष मत रहा को पंजाब केशरी के नाम से भी जाना जाता है ठीक है आपको एधयान राखना है कि लाला लाष मत रहा को पंजाब केशpri के नाम से भी जाना जाता है next question खाली जगह is not a source of the revenue of the central government निम्लीखित में से कौन सा central government का revenue का source नहीं है तो जिन्हों ने मेरा पिछले वीडियो देखा होगा तो से मैंने पिछले वीडियो में बताया था कि custom duty, corporate tax, exercise duty यह सारे जो होते हैं वो central government के revenue का source होता है लेकिन जो agriculture income tax होता है वो central question मांच किस राजे का लोक निरते है मांच जो है वो हमारा मद्य परदेश का लोक निरते है हर्याना की जब बाद है कि हर्याना का धमाल मंजीरा खेड़ा के सब हर्याना का लोक निरते है ठीक है केरल का तो पता ही होगा कथा गली अरसम का भी हूग ठीक है next question किस देश ने उन सठवे सुब्रत कप अंटराश्टिये फुटबॉल टुर्णामेट जूनियर जीता है तो इस जीतने वाले कौन है वो बांगला देश है ठीक है बांगला देश और इसने किजो को खुराया है अफगानिस्तान को खुराया है वीनिश क्वेस के संभाईदान में टो बांटा आथ अनुसुची था बट अभी हमारे पास कुल 12 है दूसरा जो है वो इनम रखेगा दूसरा जो जो २श्ची जोड़ा गया है वह उनिस्सro 500 वह तीसरा जो हमारा वह बहुमीम को और चौथा पर बिद को और आध mają जो लाके ए नेक्स्ट कुर्षिट cheap मतदान की बहूलता के सिधानत पर कौन सी चुनाव प्रनाली काम करती है, तो मतदान की बहूलता के सिधानत पर first, past, the post प्रनाली काम करती है, अगे कनाडा, अमेरिका और इंडिया जैसे देसों में इसी बेसिस पर चुनाव कराए जाते हैं next question है हमारा, किस राजी सरकार ने हाली में छात्रों को जानकारी परदान करने के लिए टोल फिरी हेलप लाइन अस्थापित की है, तो तमील नाडू के सरकार ने, ठीक है, next question, बर्नावली पर में किसके संरक्षन का कथन है, तो बर्नावली पर में जो है, वो उर्जा के संरक्षन का वर्नन करती है, next question, एक गद्दे में फसे धूल के कन, इसे पीटने से बाहर आ जब बात इनर्सिय काते हैं, इनर्सिय के पर मैं बता दूँ, इनर्सिया तीन तरह कहते हैं, इनर्सिया ओफ मोशन, इनर्सिया ओफ रेष्ट और इनर्सिया ओफ डायरेक्षन, ठीक है, यह इनर्सिया ओफ रेष्ट को हम लोग गती का विराम का जड़तव, विराम का च traveled हमारा अगला question है किताबे 9 पुस्तव किसके द्वारा लिखी गई है किताब hedgeorf पुस्तव इब्राहिम आदिल सादिव्या लिखे गई है इब्राहिम आदिल तो जगत गुरु के नाम से भी जाना जाता है हमारा next question है भारती renovation Bank rbi n सौ रुपया के नए नोट पर जारी करने के लिए निम लिखित में से कौन सा पारूप सामिल किया है तो सौ रुपया के नोट में रानी के वाप को सामिल किया गया है और सौ रुपया के नोट का जो कलर है वो बैगनी कलर है ठीक है आप इसको ध्यान में ठीएगा हमारा नेक् जब बात lift की आ रही है तो आपको ध्यान में रखना है कि जब हम lift में से उपर की उन गति करते हैं तो हमारा भार बढ़ता हुगा परतीत करता है और जब नीचे आते हैं होते हैं तो भार घटता हुगा परतीत होता है ठीक है इसमें से एक बहुत करतव्यो को किस देश से लिए गया है तो जब बात मौलिक कर्टव्यों की आती है तो वो हमारा Soviet संख से लिया गया है सोब्य वस्य उपसंग मतलभ USSR से लिया गया है टिख़िए अब एक चीजा और बताता चलो UK से संसदातमक सासन परनाली क्या होता है संसदात्मक सासन परनाली ठीक है और एकल नागरिजा लिया गया है यह कहां से UK से लिया गया है ठीक है USA से बात आती है तो USA के बात में बहुत अच्छी चीज़ है यह याद रखना है कि मौलिक अधिकार ठीक है USA से मौलिक अधिकार लिये गया है ठी यह अक्सर एक्जाम में पूछ लिए आते हैं और अस्ट्रेलिया से समवर्ति सूची, केंद्र और राजिस के बीच में सक्तियों का जो विभाजितन है वो अस्ट्रेलिया से लिए गया है ठीक है नेक्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट तो प्यूज गोयल अभी हमारे cabinet ministry में रेल मन्त्री है फिक है यहां को धियान हमरे मिनिस्टर और बनिर दिछे में 2 भी हमारे ब्निस्ट में कि यह tenant क्योट्य première गोडर किस्वर सा लाग हुआ हमारा नेक्ट कोश्चन है भारत में सामयवाद का अग्रदुत था था वह एमेन रॉय थे ठीक है नेक्ट कोश्चन है मुगल अस्कूल ऑफ पेंटिंग ने भारती लगुकला के विभिन अस्कूलों के स्पाइनल कॉलम का गठन किया था निमलखित में से कौन सी चितरकला सैल कि मुगल चितरकला से प्रवावित नहीं थी तो वह कौन है काली घाट काली घाट जो है हमारी स्वादेशी चितरकला है ठीक है यह आपको ध्यान रखना है काली घाट स्वादेशी है जबकि पहाड़ी राजथानी कांग्रा यह सारे एक सारे मुगल अस्कूलों कि भारत छोड़ो अंदोलन 1942 को हुआ था पूना संधी 1932 में हुई थी सिमला सम्मेलन जो है 1945 में था और कैबिनेट मिशन 1946 में आ था तो अब इसको देख सकते हो कि सबसे पहले 3 तो 3 फिर 1 फिर 2 फिर 4 तो यह कौन है 3 1 2 4 ऑप्शन नमबर C में है तो हमारा ऑप्शन नमबर C हमारा next question है मानव रक्त की चिपचिपी का प्रकीरतिक करण क्या है तो आपने कभी notice किया होगा कि हमारा जो रक्त होता है ब्लड होता है उसमें हलके से चिपचिपाहड होती है वो किस करण्स होती है वो रक्त में प्रोटीन होने करण होती है ठीक है और जब बात रक्त की आ ठीक है, platelets होने के कारण होता है, ठीक है BRICS विकास बेंक को अब आफ़ क्या कहा जाता है ठीक है तो जब बात BRICS की आती है तो सवतहले मैं BRICS के बाइराम का बता दू की BRICS का जो गठन है वो 2006 हुआ था, जब इसका गठन हुआ था इसमें सिर्फ चार देश थे, ब्राजील, रसिया, इंडिया और चाइना, लेकिन 2010 में, ठीक है, कब 2010 में, जब इसमें South Africa भी सामिल हुआ, तब इसका नाम BRICS से BRICS हो गया था, ठीक है, तो आपको ये ध्यान अकना है कि 2010 में, ठीक है, 2010 में South Africa को सामिल किया गया था BRICS समयल मे और BRICS विकास बैंक को अब New Developments के बैंक के नाम से जानना जाता है, हमारा अगला कुश्चन है, सरकारिया आयोग संबंधित था, सरकारिया आयोग जों संबंधित है, वो केंदरिये राज्यों से संबंधित है, और इसका गठव 1983 इसमें हुआ था, नेक्ट कुश्चन है हमा सूचना का अधिकार दीनियम किसवर से लाग हुआ था, तो ये 2005 इसमें लाग हुआ था, इसके बैस बता दू कि ये 15 जून 2005 को पारित हो गया था, लेकिन ये लागू कभ हुआ था, 12 अक्टूबर 2005 को, चीक है, हमारा नेक्स्ट कुश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा ह हार्मोन प्राकीर्तिक फल के पकने में सायक होता है, तो कौन सा हार्मोन होते हैं, एथिलीन होते हैं, ठीक है, एथिलीन जो होता है, वो प्राकीर्तिक फल के पकने में सायक होती है, हमारा अगला कुश्चन है, नीचे दिये गए नदियों को जोड़ों में से कौन सी भारत क दच्छिन भारती वागें बाती है, तो कौन सी नदी है, कावेरी और गोदावरी, ठीक है, कावेरी और गोदावरी जो है, वो भारत के दच्छिन वागें बाती है, गोदावरी को दच्छिन गंगा के नाम से भी जाना जाता है, ठीक है, आपको ध्यान में रखना है, गोदा अगल्चेशन निमलिखित में से कौन सा राज्य मयमार के साथ सीमा साजह नहीं करता है अगल्चेशन है तो पर 30 सेकंट में यह वह तनी कम क्योंचिती यह वह में समझ में नहीं आता है और हमारा आज का अंतिम क्रिश्चन है मानव नेत्रिके किस भाग पर जवी बनती है मतलब जो images होते हैं वो रेटीना पर फॉर्म होता है और आपको यह हमेशा याद रखना है कि रेटीना जो images फॉर्म होते हैं वो हमेशा real and inverted होते हैं हाई हिंदी में कहलो तो वास्तिविक और उल्टा ठीक है जब भी image फॉर्म होगा अगर वो वास्तिविक है तो वो उल्टा ही होगा ठीक है उमिद करते हैं आपको हमारा यह सेशन पसंद आ रहा होगा और आगे भी मैं इसी तरह की important questions जो एक्जाम में most expected हैं पूछे जा सकते हैं पूछे जा रहे हैं वैसा ही लेते आऊंगा तो इस channel पर बने रहे हैं और इस channel को subscribe करना ना भूले विडियो को like करें share करें और जितना मुझे जादा आप share करोगे उतना ही जादा मैं daily basis आपको नहीं नहीं questions जो एक्जाम के लिए बहुत important है लेके आता रहूंगा